हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में स्लीव्स डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। इसका बैक नेक डिज़ाइन भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखिएगा, लिंक मैंने दिया हुआ है। और चलिए यहाँ पर कटिंग शुरू करते हैं। अस्तर के कपड़े को मैंने यहाँ पर अपनी तरफ फोल्ड करके रखा है। एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर लिया है। अब टोटल लंबाई ली है, जितनी भी आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लीजिएगा। और एक लाइन मैंने दस इंच पर ड्रॉ किया है। फिर मैंने आर्म होल लिया है। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग आर्म होल लीजिएगा। मैंने सात इंच पे मार्क किया है, तीन इंच पे मैंने इसे डाउन किया है और स्लीव्स का शेप दे देना है। तो इस तरीके से देखिए मैंने स्लीव्स का शेप दे दिया है। फ्रंट के लिए आधा इंच अंदर की तरफ करते हुए मार्क कीजिएगा। इसके बाद हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन का। नीचे बॉटम का आपका जो भी मेजरमेंट होता है आप वो लीजिएगा और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखना है मार्जिन का। मार्जिन आपने अपने ब्लाउज़ में जितना लिया है, दो दो इंच का या डेढ़ इंच का, उतना ही आपको यहाँ पर भी लेना है। स्लीव्स का पैटर्न मैंने देखिए ड्रॉ कर लिया है। अब हमने इसे कटिंग कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने स्लीव्स का कटिंग कर लिया है। अब हमें देखिए मार्किंग करनी है। वन इंच ऊपर की तरफ करते हुए मार्किंग करेंगे। आप चाहें तो इसे नीचे से सीधा ही रख सकते हैं, सिर्फ ऊपर वाला डिज़ाइन बना सकते हैं। मैंने इसे ऊपर एक इंच ऊपर की तरफ किया है। और अब हमने यहाँ पर मार्किंग करना है जितना जितना बड़ा डिज़ाइन हमें बनाना है। मैंने यहाँ पर सात इंच पे मार्क कर लिया है और सात इंच का सेंटर मार्क कर दिया है इंच टेप को फोल्ड करके। अब हमने यहाँ पर डेढ़ से दो इंच पर मार्क कर लेना है जितना आपको ब्रॉड करना है। मैंने यहाँ पर पौना दो इंच पर मार्किंग किया है, आप डेढ़ इंच पर भी कर सकते हैं। एक पत्ती का शेप यहाँ पर इस तरीके से दे दीजिए हल्के हल्के हाथों से, ये देखिए। शेप देने के बाद हमने इसे कट कर लेना है और मैं इसे बिना पेपर पेस्टिंग के ही बना रही हूँ। अगर आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसे कटिंग कर लिया है। अब इसे मेन कपड़े पर रखकर कट कर लेंगे। मैं इसे ऑर्गेन्जा फैब्रिक के साथ बना रही हूँ। किसी भी कपड़े में आप इसे बना सकते हैं, दो कलर के साथ भी आप इसे बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर फैब्रिक को कट कर देना है। अब हमने करना है इसकी स्टिचिंग। तो नीचे मेन कपड़े को सीधा रखेंगे और अस्तर वाले कपड़े को इसके ऊपर रखेंगे यहाँ पर और सिलाई लगाएंगे। दोनों तरफ से पिन अच्छे से हमें लगा लेनी है। अब यहाँ पर एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे।
जैसा शेप हमने कट किया है, शेप के अकॉर्डिंग ही सिलाई हमें लगानी है और दोनों तरफ के कॉर्नर अच्छे से बनाने हैं। इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करेंगे, बीच में से भी इसे कट करके निकाल देंगे। अब हमने यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा देने हैं ताकि अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाए। तो इस तरीके से पूरे ही पैटर्न के ऊपर हमने कट लगा लेने हैं। ये देखिए, कट मैंने यहाँ पर लगा लिए हैं। इसके बाद हम इसे पलट के सीधा करेंगे। तो इस तरीके से इसे पलट के सीधा कर लेंगे। यहाँ पर अच्छे से हमें हाथों के साथ फिनिशिंग दे देनी है, कॉर्नर्स अच्छे से निकाल लेने हैं। ये देखिए, कैंची की नोक से आप हल्का हल्का इसे प्रेस करेंगे तो कॉर्नर्स निकल जाएंगे। अच्छे से फिनिशिंग देने के बाद एक कॉर्नर की सिलाई लगा देंगे हम पैटर्न के ऊपर। ये देखिए, इस तरीके से सिलाई मैंने यहाँ पर लगा ली है। अब हमने बाहर की तरफ से सिलाई लगानी है तो अच्छे से हाथों के साथ फिनिशिंग करते जाएंगे इस पर और सिलाई लगाते जाएंगे। सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक के बाहर की तरफ उसे कट करके निकाल देंगे और यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसे पैक कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर इसे इस तरीके से अटैच कर दिया है सिलाई लगाकर। अब हमें एक न्यूज़पेपर लेना है और ये जो शेप हमने बनाया हुआ है पत्ती का, इसे न्यूज़पेपर के ऊपर एज it is draw कर लेना है। ये देखिए, ऐसे कैसे ही हमने इसे बना लेना है। अब यहाँ पर हमने एक पट्टी तैयार करनी है। पहले हम इसका साइड का न्यूज़पेपर कट कर लेंगे और पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। डेढ़ से दो इंच की चौड़ाई में आप पट्टी ले सकते हैं और इसे इस तरीके से फोल्ड करके तैयार कर लें। डबल फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है पट्टी के ऊपर। ये देखिए, मैंने यहाँ पर पट्टी तैयार कर ली है। पट्टी के दूसरे कॉर्नर पर भी सिलाई लगा लेनी है हमें। अब इस पट्टी को यहाँ पर हमने अटैच करना है। आप चाहें तो इसके ऊपर प्रेस भी कर सकते हैं फिनिशिंग के लिए। और यहाँ पर हमने पट्टियों को थोड़ी थोड़ी दूरी पर आधा आधा इंच की गैप देते हुए सिल लेना है और दूसरी पट्टी भी इस तरीके से नीचे तक हमें लगा लेनी है। अब देखिए, दूसरी तरफ से हमने पट्टियों को जमाते हुए सिलाई लगानी है इस पर। तो इस तरीके से यहाँ पर पट्टियों को अच्छे से बैठाते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। ज़्यादा खींच कर नहीं लेना है हमें और ज़्यादा लूज़ भी नहीं छोड़ना है। पेपर के बराबर से पट्टियों को अटैच कर लेंगे। तो नीचे वाली जो पट्टी है एक, वो मैं निकाल रही हूँ।
ये देखिए, नीचे तक मैंने इसे सिल लिया है और ये कंप्लीट हो गया है। अब पैटर्न को, स्लीव्स के पैटर्न को इसके ऊपर रख लेना है अच्छे से। दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन लगाएंगे, उसके बाद ही इस पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, बराबर से रखते हुए अच्छे से सिलाई लगा देंगे इस पर। सिलाई लगाने के बाद हमने न्यूज़पेपर को निकाल देना है। ये देखिए, इस तरीके से आसानी से न्यूज़पेपर बाहर निकल जाएगा। पेपर निकालने के बाद मैं इस पर लेस लगा रही हूँ। आप सिंपल रखना चाहें तो सिंपल भी रख सकते हैं। मैंने इसके बैक पार्ट पे ये वाला लेस का यूज़ किया था, तो मैं इसी तरीके से स्लीव्स का भी डिज़ाइन बना रही हूँ। ये देखिए, छोटी सी प्लेट्स यहाँ पर दे देनी है ताकि पत्ती का जो शेप है वो प्रॉपर दिखे और लेस आपको इस तरीके से लगा लेनी है। देखिए, लेस भी मैंने यहाँ पर लगा लिया है और अब हमें एक फ्लावर बनाना है। ये देखिए, जितना बड़ा भी आपको फ्लावर बनाना है उतना आप गोलाई में कपड़े को कट कर लें और इन पैटर्न को हमने देखिए इस तरीके से सुई धागे से स्टिच कर देना है। टोटल मैंने यहाँ पर कपड़े के चार, यहाँ पर छः पैटर्न लिए हैं और रफली आप इन्हें सुई से इस तरीके से स्टिच कर लें। सारे ही पैटर्न मैंने यहाँ पर स्टिच कर दिए हैं। अब इसका दूसरा कॉर्नर लेंगे और दोनों को पकड़ के अच्छे से यहाँ पर नॉट कर देंगे। इसे थोड़ा सा खींचते जाना है आपको तो इसका फ्लावर बन जाएगा और ये इस तरीके से हो जाएगा। दो तीन नॉट यहाँ पर लगा दें ताकि ये निकले ना और फ्लावर बन के तैयार हो गया है। इसे देखिए आप यहाँ पर स्टिच कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे ऊपर भी लगा सकते हैं, देखिए यहाँ पर, और नीचे भी लगा सकते हैं। मैं इसे नीचे ही अटैच कर रही हूँ। ये देखिए फ्लावर बनके रेडी हो गया है और स्लीव्स का डिज़ाइन भी बनके कंप्लीट हो गया है। ये देखिए ये इसका फाइनल लुक है। तो फ्रेंड्स आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।